तो आपकी पसंद कौन congress में चीफ मिनिस्टर हो सकता है, ऐसी पसंद बताना चाहेंगे दर्शकों को?
ये ये आप सवाल ऐसा पूछ रहे हैं जिसका जवाब मैं नहीं दे सकता। इसका जवाब एमएलए देंगे, जो चुने हुए एमएलए देंगे और हाईकमांड डिसाइड करेगा।
जी जी।
आपको पता है 2005 में भजन लाल जी के बारे में कह रहे थे बनेंगे, कहाँ भजन लाल जी बने, हुड्डा साहब बन गए थे।
हम्म, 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 जी जी।
मैंने मुख्यमंत्री का दावा अगर किया होता तो मैं समझता हूँ कि जो है मैं चुनाव लड़ता, लेकिन मैंने अब बाप बेटे दोनों चुनाव लड़े हैं, ये कोई एक अच्छी परंपरा नहीं है।
जी जी। जी जी। जी जी।
तो इस बार 70 पार है, जो हाईकमांड और जो एमएलए चाहेंगे वो होगा।
जी जी।
तो अब आप पार्टी किस मुंह से जो है हरियाणा में वोट मांग रही है? एसवाईएल का पानी
आप आम आदमी पार्टी के गठबंधन करने के विरोध में थे हरियाणा में?
नहीं, मैं तो कहा था कोई फ़ायदा नहीं है करने का।
कोई फायदा नहीं।
मेरी तो शैलजा जी से भी रिश्ते अच्छे हैं, ये नहीं है कि उनसे भी और उनको ही बुलाऊंगा मैं, आ, बीच में कोई एक प्रोग्राम होगा उनको ही बुलाएंगे।
जी जी जी। से?
bhupinder singh hooda जी जो हैं मेरे बड़े भाई हैं।
हम्म,
देखो ऐसा है कि राजनीति में मनमुटाव होते हैं और मेरे में आदत ये है कि मैं कई बार खुली बात बोल देता हूँ, वो किसी को नागुजारा होती है।
हम्म। आपके जो दोस्त हैं rao inderjit singh, कल कह रहे थे कि देखना है captain ajay singh yadav का और इनका याराना कितने दिन चलता है bhupinder singh hooda का।
<clears throat> rao inderjit singh जी जो हैं आप थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड हैं, उनके जिस साथी को टिकट दिलाना चाहते थे नहीं दिला पाए।
जी जी। दोस्तों नमस्कार,
ये जो है रुद्राक्ष है।
ये captain ajay singh yadav का आंगन है। हम इनके मॉडल टाउन स्थित आवास पर मौजूद हैं। इनके चेहरे पर कल से कुछ चमक ज़्यादा है। कल इन्होंने बेटे के लिए नामांकन जमा करवाया, bhupinder singh hooda आए थे और इनके याराना जो कल हमको दोबारा देखना देखने को मिला bhupinder singh hooda के साथ, काफ़ी तारीफ एक दूसरे की कर रहे थे, वो भी चिरंजीवी की काफ़ी तारीफ करके गए। लेकिन आपके जो दोस्त हैं rao inderjit singh, कल कह रहे थे कि देखना है captain ajay singh yadav का और इनका याराना कितने दिन चलता है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का चलेगा या नहीं, एक दूसरे पर थोड़ा व्यंग मार रहे थे। आप क्या कहेंगे?
<clears throat> rao inderjit singh जी जो हैं आप थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड हैं, उनके जिस साथी को टिकट दिलाना चाहते थे नहीं दिला पाए।
जी जी।
अब उनको कोई ऐसी बात
भाजपा उनकी सेकंड चॉइस को प्रेफर कर रही, फर्स्ट को नहीं कर रही।
उनकी फर्स्ट चॉइस या थर्ड चॉइस है मुझे तो पता नहीं है, लेकिन मुझे इनकी सूची में तो अजय राय वो एक राय था वहाँ का, बावल से था,
जी जी। डॉक्टर संजय मेहरा मेरे ख्याल से, doctor Krishan Kumar civil surgeon.
हाँ हाँ अजय अजय पटौदा था, Doctor Krishna Kumar था, तो बहुत लोग थे। अब वो खींच अपने निकाल रहे हैं मेरे ऊपर। मैं तो उनकी इज्जत करता हूँ, बड़े भाई हैं मेरे, ठीक है, लेकिन मैं उनसे कहना चाहूँगा कि वो अपना अपनी पार्टी का ध्यान रखें। अब जो उन्होंने उम्मीदवार खड़े किए हैं उन पर ध्यान ज़्यादा केंद्रित करें। उनकी बादशाहपुर में जो है आपको पता है वहाँ राव नरबीर को टिकट मिल गई, तो सिर्फ एक टिकट जो है ये पोस्ट ये बता रहे हैं मैंने दी है, लेकिन ये तो जो आ, आ, आपका जो कैंडिडेट लक्ष्मण है, ये तो आरएसएस का आदमी है, उसके हिसाब से टिकट मिली है।
जी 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 जी। जी जी। जी जी। तो हम कल के शो की बात करते हैं। कल चिरंजीव राव का शो था, लक्ष्मण यादव का शो था, दोनों में अपने अपने समर्थकों को बुलाया गया था जो, और यहाँ पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा पहुंचते हैं और चिरंजीव को आशीर्वाद देते हैं। आप क्या देख रहे हैं इस बार के चुनाव को? बहुत बार भविष्यवाणी करते रहे हैं आप, पहले भी भविष्यवाणी की थी। पूरे हरियाणा के परिदृश्य को हम जानना चाह रहे हैं आपसे।
bhupinder singh hooda जी जो हैं, मेरे बड़े भाई हैं।
हम्म,
देखो ऐसा है कि राजनीति में मनमुटाव होते हैं और मेरे में आदत ये है कि मैं कई बार खुली बात बोल देता हूँ, वो किसी को नागुजारा होती है।
हम्म।
और मैं समझता हूँ कि कल आके उन्होंने जो चिरंजीव को आशीर्वाद दिया है
मतलब जो बर्फ जमी हुई थी उसको पिघला दिया।
उसको पिघलने का कार्य हुआ है कल। और हम आ, मेरे तो पहले भी बहुत अच्छे उनसे रिश्ते रहे हैं, मेरी तो शैलजा जी से भी रिश्ते अच्छे हैं, ये नहीं है कि उनसे भी और उनको ही बुलाऊंगा मैं, आ, बीच में कोई एक प्रोग्राम होगा उनको भी बुलाएंगे।
जी जी जी।
लेकिन ऐसा है अब, अब समय है मिलके चलने का। राजनीति में अगर आप लोगों ने चुनाव जीतना है, ये वाला चुनाव अगर 70 पार करना है तो सबको अपने मन मुटाव भूलकर और मिल के काम करना पड़ेगा।
जी जी। हम्म। मतलब आप 70 पार मान के चल रहे हैं अब की बार।
हाँ, इस बार जो है अगर अब तक जो टिकटें मिली हैं, जो करीब मेरे ख्याल से बत्तीस और नौ, करीबन चालीस इनमें से टिकटें ज़्यादातर ठीक हैं।
जी जी। जी जी। अब तक जो टिकटें मिली है ठीक ठाक है?
एक आध टिकट में थोड़ी आ, मेरे को आपत्ति तो नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ थोड़ा सा संघर्ष ज़्यादा हो।
जी जी। तो आप ओबीसी की जो बहुत पैरवी करते रहे हो कि ओबीसी में भी, अ, बीसीए को जो टिकटें मिलनी चाहिए, अभी तक जो टिकट वितरण हुआ है उसमें बीसीए जो नहीं दी।
नहीं, जैसे मूड़ा, मूड़ा राम जी का मैंने पूरा समर्थन किया था, उनको टिकट मिली है।
हम्म। जी जी। हम्म।
और इसके अलावा ग्रोवर है जो गुड़गांव से, उसकी मैंने भी पैरवी की थी और
जी जी। जी जी। मतलब मिला जुला कैंडिडेट है सबका।
मिला जुला कैंडिडेट है वो।
हम्म।
और वैसे तो मैं पंकज डागर, डाबर के लिए को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा था, लेकिन अमित ग्रोवर का क्योंकि मोहित ग्रोवर जो है वो मदन लाल ग्रोवर का लड़का मेरे पुराने दोस्त थे, तो उनका नाम भी जो है मैंने भेजा था और उनको जो है टिकट पार्टी ने दी है।
जी जी। मोहित ग्रोवर। हम्म। जी जी।
तो दो तो ये हैं, बाकी और भी जो भी सीट लिस्ट आनी है, बाकी ज़्यादातर तो सिटिंग थे, कंट्रोवर्सी कोई वाली बात तो इसमें ज़्यादा हुई नहीं है।
जी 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 जी। जी जी।
तो ये दो लोग थे और मंजू चौधरी को जो टिकट मिली है वो उसमें मेरा बड़ा भारी योगदान है।
जी। congress किन मुद्दों को लेकर के, क्या बड़े इश्यूज हैं जिनको लेकर के चुनाव मैदान में जा रही है? आप सीनियर लीडर हैं, ओबीसी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, आपके पास चेयरमैन का दायित्व है ओबीसी डिपार्टमेंट का राष्ट्रीय स्तर पर।
देखिए, एक तो जाति जनगणना है, हम हमारी सरकार आएगी तो हम जाति जनगणना करवाएंगे, क्रीमी लेयर की लिमिट बढ़ाएंगे।
जी। जी जी। जी जी।
दूसरा, रोज़गार के बारे में हमारा मेन मुद्दा होगा, फोकस होगा। महंगाई के मामले में पाँच सौ रुपये का गैस का सिलेंडर देने की बात अभी करी हमने।
जी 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 जी।
पच्चीस लाख रुपए एक जो राजस्थान में जो जो आपकी पॉलिसी थी, पच्चीस लाख रुपए जो हेल्थ इंश्योरेंस जो है उसका कार्ड दिया जाएगा।
जी जी। जी जी।
तीन सौ यूनिट बिजली फ्री है। इस तरीके से अभी हमारा मैनिफेस्टो शायद आज या कल में मैनिफेस्टो हमारा आ जाएगा, तो उसके बाद फिर मैं आपको डिटेल में बता पाऊंगा। अभी मैनिफेस्टो हमारा नहीं आ पाएगा क्योंकि ये चीज़ें तो हमारे सामने आ चुकी हैं, इनके बारे में तो हमने बात हमें हमारे पास आ चुकी है। बाकियों पर जब आएगा तो आपको बताएंगे।
तो आपको सत्ता से बेदखल हुए दस साल हो गए हैं, दस साल से दूसरे प्रतिनिधित्व करते रहे हैं रेवाड़ी का, लेकिन सबके निशाने पर आप हैं। कल भी देखा जो उम्मीदवार है रेवाड़ी के, चाहे सतीश यादव हैं चाहे लक्ष्मण यादव हैं, सबके निशाने पर ये captain ajay singh yadav क्यों हैं?
देखो जी, ऐसा है, मेरा प्रभाव जो है पूरे पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में, कॉन्स्टिट्यूंसी में है और इस बार जो है टिकट मुझे नहीं मिला तो मेरा दुर्भाग्य रहा इस बार।
जी जी।
बाकी तो अब समय की बात है, राज बब्बर जी ने अच्छा चुनाव लड़ा, लेकिन मैं समझता हूँ कि भाग्य उनके साथ ने उनका साथ नहीं दिया।
जी जी जी। टिकट वितरण को लेकर के भाजपा में भी बगावत है, congress में भी बगावत की सुरसुराहट है, अभी और टिकटें बच रही हैं। आप क्या देखते हैं, अभी तक का जो टिकट वितरण आप सही मान रहे हैं, आने वाले जो टिकटें हैं वो आज शाम तक या कब तक हो जाएंगी जो उनके डिक्लेयर?
कुछ आज होंगी, कुछ कल होंगी,
जी जी।
कुछ आज होंगी, कुछ कल होंगी, जो मुझे मालूम पड़ा है।
जी जी।
और उम्मीद ये है कि आ, ये देख के कर रहे हैं।
कैप्टन यादव कोई दो दो नाम बता सकते हैं जो टिकटें बची हुई है अभी आपकी, जैसे बावल की बची हुई है, आपकी कोसली बची हुई है,
अब नाम बताना, नाम ना ना नाम बताऊंगा तो मैं, मैं जो है ये नाम बता के मैं अपनी जो है आ, मैंने भी चुनाव चिरंजीवी ने चुनाव लड़ना है, मैंने भी लड़ना है, जो सी सी जो करेगी वो हमें मंजूर होगा।
दूसरे? जी जी। अच्छा अच्छा, पार्टी। जी जी। अच्छा, किसी की लड़ाई नहीं करवा सीईसी जो करेगी जो।
हाँ हाँ।
कैप्टन साहब, एक बड़ा इश्यू जो है नहरी पानी का, आपको पता है जो यहाँ रहा है, आम आदमी पार्टी से समझौता सिरे नहीं चढ़ा, लेकिन अगर समझौता तो हो ही रहा था। पंजाब में आपकी सरकार है, हरियाणा में अभी भारतीय जनता पार्टी अभी तक तो है ही, चुनाव के बाद क्या होगा क्या नहीं, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। क्या जो दक्षिण हरियाणा को उसके हक का पानी मिलना चाहिए वो congress के एजेंडे में हम देखेंगे इस बार अभी जो चुनाव घोषणा पत्र आएगा?
बी एम एन हांसी बुटाना लिंक ब्रांच बनाई थी, बनी पड़ी है, उसमें केवल पंचर करना था।
जी जी। जी जी। हम्म,
दस साल तक ये जो है सुप्रीम कोर्ट में उसकी जो है पैरवी नहीं कर पाए, क्योंकि दुष्यंत चौटाला के साथ इनका गठबंधन था और वहाँ का पानी जो है सिरसा का पानी जो फालतू जा रहा है वो इधर आना था।
हम्म, जी जी।
इस चक्कर में
लेकिन सुनते हैं भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड ने आ, कुछ तकनीकी चूक रही जो समझौता नहीं कर पाए, पंजाब से पहले सहमति नहीं ली गई, इस कारण वो लीगल मैटर बन गया है।
नहीं नहीं, वो हमारे अपने क्षेत्र में ही है, पंजाब के क्षेत्र में थोड़ी बनाई है हमने।
जी जी। तो हम ये मान लें कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उसकी पैरवी नहीं की कानूनी रूप से।
पैरवी नहीं करी। और एस के भी जो बारे में जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया हुआ है, हमारे हक में आया हुआ है, तो बी आर ओ को क्यों नहीं दिया?
जी जी।
बॉर्डर रोड दे देते।
वो तो बहुत पहले ही बीआरओ की तो बात आ गई थी, लेकिन दिया नहीं गया।
नहीं, क्यों दे? ये ऐसा है कि सरकार बीजेपी की यहाँ भी थी और वहाँ भी जो है इनका गठबंधन था पहले।
जी जी। जी जी जी।
आप पार्टी थी, आप पार्टी ने जो है उसको कार्य नहीं किया, तो अब आप पार्टी किस मुंह से जो है हरियाणा में वोट मांग रही है?
जी।
एस वाई एल का पानी
आप आम आदमी पार्टी के गठबंधन करने के विरोध में थे हरियाणा में?
नहीं, मैं तो कहा था कोई फ़ायदा नहीं है करने का, ये तो ऑन रिकॉर्ड है मेरा कि मैंने कहा था कि भाई अगर हाईकमांड करेगी तो हम मान लेंगे, बाकी आपसे वालों का ना कोई जनाधार है ना उनका कोई वजूद है, वो बल्कि पांच सीटें हमारी खो जाती।
कोई फायदा नहीं है। जी जी। जी जी। कैप्टन साहब, हम समापन की ओर बढ़ते हैं। सबसे बड़ा इश्यू जो हम गुड़गांव से लेकर के रेवाड़ी तक, बावल तक तो देखते हैं, वो ये है दूषित पानी की निकासी। प्रदूषित पानी निकलता नहीं है, सब यहीं जमा रहता है। आपके घर के सामने देखेंगे पानी भरा हुआ मिलेगा। कितने भी प्रयास करो, आपने भी प्रयास किया, बारिश के पानी की निकासी की योजनाएं बनाई, लेकिन इसका स्थायी समाधान क्या है?
मेरे यहाँ जो पानी है एक घंटे में साफ हो जाता है।
जी जी।
ये मशीन जब चलाते हैं, यहाँ पर अंडरग्राउंड पाइप है, एक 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 घंटे एक बॉम्बे में पानी भर जाता है, दिल्ली में पानी भर जाता है, बरसात आएगी पानी तो भरेगा ना।
जी जी। लेकिन लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन इसका जो है। जी जी। नहीं, एक सॉल्यूशन आप बता रहे थे कि ड्रेन नंबर आठ तक हम जोड़ दें, कनेक्टिविटी बना दें।
वो तो वो है सीवरेज के पानी की बात है।
जी जी।
सीवरेज सीवरेज का जो अनट्रीटेड पानी है, बजाय इसको इसको पाइप द्वारा दबा के, पाइप द्वारा दबा के जाके ड्रेन नंबर आठ में जोड़ दे, उसमें ना, ना तो ज़मीन एक्वायर होगी।
जी जी। जी जी। जी जी। ये एक सॉल्यूशन हो सकता है।
देखो खली खलीपुर तक तो हमने ज़मीन एक्वायर करी करी रखी है, वहाँ अंडरग्राउंड पाइप दबा के ताकि वहाँ पानी ना हो, और फिर आगे ड्रेन नंबर आठ से जोड़ दे, उसमें एक तो खर्चा कम आएगा, दूसरी बात ये कि वो सड़क भी हमारी बन जाएगी, साइड में जो जगह जगह बचेगी मिट्टी से, और जो दिल्ली दगड़ा है वो भी हो जाएगा।
जी जी। जी जी। हम्म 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 जी जी।
तो ये मेरा प्लान है।
जी। लास्ट क्वेश्चन, दो दिन अभी तो बारह तारीख दूर है, हम captain ajay singh yadav को भी विधानसभा चुनाव के मैदान में देख सकते हैं कहीं से?
हाँ, मैं नहीं लड़ूंगा, मैं सिर्फ जो है कंपेन करूंगा।
जी।
बावल में भी कंपेन मुझे करना है, और मोहित ग्रोवर को क्योंकि टिकट दिलाना है, मेरा योगदान रहा है, वहाँ भी जाऊँगा।
जी जी।
और अगर <clears throat> कोई समय मिला और जहाँ हमारे बी सी ए के जो कैटेगरी के और बी सी बी के कैटेगरी के जिन लोगों को मैंने रिकमेंड की है, आ, तो मुझे उम्मीद है कि कम से कम बी सी ए की कम से कम चार से लेके पाँच टिकटें तो उनको देनी चाहिए।
जी जी। टिकट मिलेगी।
हाँ
जी जी। 2009 में captain ajay singh yadav ने दावा ठोक दिया था चीफ मिनिस्ट्री के लिए, इस बार भी कुछ मन में लड्डू फूट रहे हैं?
अगर मैंने मुख्यमंत्री का दावा अगर किया होता तो मैं समझता हूँ कि जो है मैं चुनाव लड़ता, लेकिन मैंने अब बाप बेटे दोनों चुनाव लड़े हैं, ये कोई एक अच्छी परंपरा नहीं है।
जी जी। जी जी। तो आपकी पसंद कौन congress में चीफ मिनिस्टर हो सकता है, ऐसी पसंद बताना चाहेंगे दर्शकों को?
ये आप सवाल ऐसा पूछ रहे हैं जिसका जवाब मैं नहीं दे सकता। इसका जवाब एमएलए देंगे, जो चुने हुए एमएलए देंगे और हाईकमांड डिसाइड करेगा।
जी जी।
आपको पता है 2005 में भजन लाल जी के बारे में कह रहे थे बनेंगे, कहाँ भजन लाल जी बने, हुड्डा साहब बन गए थे।
हम्म, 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 जी जी। जी जी।
तो इस बार 70 पार है, जो हाईकमांड और जो एमएलए चाहेंगे वो होगा।
जी जी। congress हाईकमान डिसाइड करेगा जो। captain ajay singh yadav का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया कैप्टन साहब, धन्यवाद।